अनार हम सब जानते हैं हमारी इंटायर वालीकिन क्या आप जानते हो आपकी स्किन के लिए किसी वर्दान से कम नहीं क्योंकि इसमें होते हैं पाउर्फुल आंटायोग्सिडन्ट वाइट मिन सी आईरन इसके साथ इसाथ एंटी बैक्टिर एंटी इंफरमेटरी इसके इसके अलावामने से यहां क्युक्सिद्के चाव दिल हो जाती है किन यह थी अपना तरही कि आ कंदी दूपर्ध कि तो बहुत अच्छे से करते हैं लेकिन उसके साथ ही साथ चीन लेते हैं तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके साथ एक ऐसा नाइट क्रेम या ऐसा नाइट क्रेम सेरम आपके साथ शेयर करने वारी हूं जो कि ना सिर्फ मौश्राइस करेगा उसके साथ ही साथ आपकी स्कीन के टोन को एक से दो टोन तक लाइटन करेगा इसके लावा आपके स्कीन को ब्राइटन करेगा इसके साथ अगर आपके स्कीन में रिंकल फाइलेंस यानी समय से पहले आने लगी है इसकीन को टाइटन यानि अनार अनार हम सब जानते हैं कि हमारी इंटायर बॉड़ी के लिए उसका जूस किसी वर्दान से कम नहीं कि उसी कि आप जानते हो आपकी स्किन को ब्राइटन करने में बहुत ही ज्यादा हेल्प करता है अगर मार्केट की बात की जाए तो आपकी अच्छी से अच्छी म लिम आती हैं क्योंकि अनार में होता है पावफुल आइंटाय ओक्सिदेंट रिच आईरन इसके अलावा वाइटमिन सी इसके साथी साथ एंटी बैक्टियल एंटी इंफलमेटरी प्रॉपर्टी इसके साथ इसमें थोड़ी से माइल्ड एसिडिक प्रॉपर्टी सोती है य कुत हमारी जोस्किन हमारी इसकी हर चार वीक में अपने पुराने सेल को छोड़ देzessी है लेकिन कहीं ने कしまीं डाती यह हम जब सकनलख सबकेक हैं जिसके connection dingen प्लेग करे गारे जीसके वजह से ऑपकेड़गों क्वालगों फॉक्त hops हमारे एकने मेटत शुपं उपन हो जाए स樣स लेएगज आप जो भी अपलाई करोगी आपकी स्किन अंदर अब पाएगा इसके बाद सकी को deeply मौत haarईلिय करेगा जरूरत सबसे पहली जडूरत है अज़ यह तो आंग्षपी को बेखा़ धेर करेंगी फोर्थ आपकी स्किन को टाइटन करेंगी यानि की रिंकल्स वाइ लैंस अगर आपकी स्किन में आ रहे हैं उनको भी धीरे धीरे अगर आप इसे लॉंग्तम्मीन यूज करते हैं सर्दियों में हर वीक आप बना करें इसको पूरा हटा बनानें वाले हैं तो दोस्तों उसके लिए लेना आपको यहां पे एक लेला है यह क्रीम जो मैं चैसे साथ दिन के लिए बनाने वाली जल में अगें ऐंटी एक्सिडेंट होते हैं रिंकल्स को दूर करता है वाइट मिन रीडिया होता है तो उसमें दो चमच अलॉजय्ट का भाइट करें इसके बाद क्रीम का जो वह बेस है ड्राइ स्किन वालों के लिए अगर कोई क्रीम आप पूछोगे तो बादाम यूक्त क्रीम ही रिकॉमन्ट की जाते हैं इसके अलावा कोस्मेटिक वगर में आपने देखा होगा बादाम के तेल का बहुत जादा यूज किया जाता है उसके बाद इसमें एड करें हमें 5-6 अगर आपके पास गुलाब का पाउडर नहीं तो यहां गुलाब के गुलाब जल का भी इसमाल कर सकते एक चमस गुलाब जल इसमें मिक्स कर दें अच्छे से मिक्स करें इसको उसके बाद इसको किसी कंटेनर में स्टोर कर लें इसको किस प्रकार हम को अपलाई करना है इसक प्रकार अपलाई करना मैं आपको करके बता देती हूं सबसे पहले अपने आपको फेस को अच्छे से क्लीन करना है क्लेंजर से स्किन राई है तो यहां पे कच्छे दूद का कॉटन की सहता से फेस साप करें सीरम बनाया है इसको आल ओवर चेहरे पर अपलाई करें उसके अवार्स काया है अकली वक्षब करती करती है तो क्या विडियों हमुत करती है मेरा या आप वाले पर याह य जुशन के लिगा श AFP लिए यह पर पसंद आइफ वीडिवकुर्व्यारी के जू स्पक्लाइब करें तब तके लिए नमस्कार, बबाई तिल दिन टेक के